सो यारो इस वीडियो मैं मैं बात करने वाला हूँ जीजाजी छत परेशो के बारे में तो फाइनली इतने सालों बाद जीजाजी छत परेशो सब टीव में वापस आ रहा है पता नहीं मैं कितने सालों के बाद इस शो के उपर इस चैनल पे वीडियो बना रहा हूँ तो जो ल मार्च से पश्मिना शो ओफियर हो रहा है और उसी दिन से सब टीवी में स्टार्ट होने वाला है जी जाजी छहतपरे शो तो बेसिकली जी जाजी छहतपरे शो का जो पुराने गुड निवस है, सब टिवी इशो को रिपीट में इसलिए दिखा रहा है कि कि इशो का बहुत ज़ादा डिमांड है, लोग आज भी इशो के लिए डिमांड करते हैं, इसलिए सब टिवी इशो को वापस ला रहा है, भले ही हमें पुराने एपिसोड को दिखाया जाएगा, बट फिर भी इशो को वापस दिखाया तो जा रहा है, वैसे इशो का जो प्रोमो है, वो 17 तारिक को या आ गया था, I think, मैं कल इसके बार में वीडियो बनाने वाला था, बट मैंने प्रोमो को नहीं देखा था टिवी पे, तो मुझे विश्वास नहीं हो रहा था, मैं यूटूब पे भी अप्लोड नहीं किया है, इसका प्रोमो और एनांस नहीं किया है, सोशल मीडिया पे, कि 25 मार्स से जीजाजी शत परेशो स्टार्ट हो रहा है, जिसका पुराने एपिसोर्स को दिखाया जाएगा, अगर सोशल मीडिया पे प्रोमोशन किया जाता, तो I think बहुत सारे लोग इस्टो को देखते हैं, क्योंकि अभी तक बहुत सारे लोग को ये पता ही नहीं है, कि जीज़दी शत परेशो आ रहा है, और 25 मार्स से हमें इसके पुराने एपिसोर्स को देखने मिलेगा, तो कैस परसली मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, वैसे तो जीज़दी शत पर कोई है शो, बट अनफॉर्चनेटली वो शो बंद हो गया था, लोग ने इस्टो को बहुत ज़्यादा पसंद किया था, बट टीरपी अच्छा नहीं आ रहा था, लोग इस्टो को टीवी पर नहीं देख रहे थे, जिसके वरे से टीरपी कम आया, और के शोस पर फोकस कर रहा है, जैसे बादल पर पाव है शो आ रहा है, इसका अलावाँ जीज़दी शत परे शो के पुराने एपीसोड को दिखाया जा रहा है, तो आई थिंग कि सब टीवी जीज़दी शत परे शो का सीजन 3 को लांच कर सकता है, बट अगर जीज़दी शत उससे खुश हो या फिरी नहीं वो मुझे कमेट करके जरूर बताना तो वैसे इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो थोरह सा भी फसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर देना चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मैं मिलता आपसे बोलो में तब तक कि लिए बाइए